So guys welcome back to another video. तो बढ़ते हैं सबसे पहली अपडेट की तरफ। तो हनी पाजी और निज्जर के कोलैबोरेशन सॉन्ग accounts को आज पूरे पांच दिन हो चुके हैं और अच्छी चीज ये है कि ये गाना धीरे धीरे ग्रो कर रहा है। इसने ऑलमोस्ट तीन लाख लाइक्स के साथ पूरे पांच मिलियन व्यूज क्रॉस कर लिए हैं। यही नहीं, ये गाना रील्स में भी काफी अच्छा ग्रो कर रहा है। इस पे तीन दिन पहले कुछ तीन हजार रील्स थी, लेकिन अभी ऑलमोस्ट पंद्रह हजार हो चुकी है। वेल, इस गाने के ऊपर गैरी संधू का भी रिएक्शन आ चुका है। हनी पाजी के क्लोज फ्रेंड इंडो भाई ने अभी रिसेंटली गैरी संधू की स्नैपचैट स्टोरी शेयर की थी, जिसमें आप लोग देख सकते हो वो हनी पाजी का सॉन्ग बजा रहे हैं। खैर बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। तो जैसे कि आपको पता ही है कि हनी पाजी की अपकमिंग एल्बम ग्लोरी जुलाई में नहीं बल्कि अगस्त में आने वाली है। इसका फर्स्ट सॉन्ग मिलियनेयर भी अगस्त के अंदर ड्रॉप होगा। तो सीन कुछ ऐसा है कि अभी हनी पाजी मुंबई के अंदर मौजूद हैं, जहां पे उन्होंने सोनाक्षी की वेडिंग अटेंड की थी। वहीं कल वो एकदम हाई सिक्योरिटी के साथ बांद्रा के अंदर स्पॉट हुए थे, salman khan से मिलने गए थे। इनकी साथ में कोई फोटो तो सामने नहीं आई है, लेकिन हनी पाजी ने कुछ घंटों पहले एक स्टोरी शेयर की है जिसमें उन्होंने बताया है कि उन्होंने सलमान भाई को Glory Album के कुछ गाने वगैरह सुनाए हैं। उन्होंने लिखा है, just played few songs of Glory to my big brother Salman भाई, he loved it and gave me lots of blessings. मतलब ग्लोरी के कुछ गाने सलमान भाई सुन चुके हैं और उन्हें वो गाने काफी ज्यादा पसंद आए हैं। उन्होंने हनी पाजी को काफी ब्लेसिंग्स भी दी हैं। सो ये देख के काफी ज्यादा अच्छा लगा। अब बस वेट करो Glory Album का, बस एक महीना और उसके बाद ये पूरी एल्बम आप सबकी हो जाएगी। खैर बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जो कि बहुत ही ज्यादा फनी है। जैसे कि आपको पता ही है कि urvashi rautela को अपने हनी पाजी ने लव डोज सॉन्ग के अंदर दो हज़ार चौदह में लॉन्च किया था, जिसके बाद उन्हें बहुत सारा काम मिला और आज वो बहुत ज्यादा फेमस हैं। अभी तीन महीने पहले उनका हनी पाजी के साथ vigdiyan heeran सॉन्ग आया था, लेकिन अभी अभी एक ऐसी न्यूज निकल के आई है जिसको सुन के आपको बहुत हंसी आएगी। और वो न्यूज ये है कि urvashi rautela ने हनी पाजी के साथ में एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है कि अगर उनको हनी पाजी के साथ में काम करना है तो उन्हें जियान से दूर रहना पड़ेगा। जियान के साथ वो कोई भी काम नहीं कर सकती। ये न्यूज पिछले दो तीन दिनों से काफी मीडिया वाले छाप रहे हैं, लेकिन कहीं भी कोई वैलिड सोर्स नहीं लिखा है।
क्या जोक मारा भाई। <laughs>
उर्वशी ने तो ऐसा कहीं भी कुछ नहीं बोला है, ये एकदम फेक न्यूज है। हनी पाजी कभी भी किसी के साथ ऐसा कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं करते। उनकी टीम में जितने भी आर्टिस्ट हैं उनके पास फुल फ्रीडम होता है कुछ भी काम करने का। बाकी उर्वशी ने तो दो तीन गाने जियान भाई के साथ ऑलरेडी कर रखे हैं। सो ऐसी फेक न्यूज से आप लोग दूर रहो। बाकी बात इधर जियान भाई की हो ही रही है, तो अभी जब हनी पाजी मुंबई गए थे तो एयरपोर्ट से उनकी कुछ ऐसी वीडियो आई थी जिसको एक बहुत बड़े बॉलीवुड पेज ने पोस्ट करते हुए जियान भाई का गाना लगाया है। मतलब वीडियो हनी पाजी की है, लेकिन प्रमोशन जियान भाई के सॉन्ग का हो रहा है। आप लोग एक बार इसकी लाइन सुनो।
दस साल से नंबर एक नेक्स्ट भी मैं क्या करूं, बादशाह इतना ज्यादा चले लेग्स भी मैं क्या करूं।
सो, आपका इस चीज पे क्या सोचना है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। बाकी अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक का बटन दबा के जाना। मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.